नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB COMPUTER। दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके पास कोई भी एप्सन का प्रिंटर है, आप उसके driver किस तरह से डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो। दोस्तों मेरे पास इस तरह के काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारी जो डीवीडी है वो गुम हो गई है और आप हमें बताएं कि उसके जो driver हैं किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखा, आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। आप उसको ओपन करोगे तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपकी जो विंडो है आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। अगर आपकी विंडो 10 है या कोई भी विंडो है वो सिलेक्ट कर लेनी है। आपने इस बात का ध्यान देना है कि 32 बिट में है या 64 बिट में है, वो ज़रूर सिलेक्ट करना है दोस्तों आपने। अगर आपको नहीं पता कि आपकी विंडो कौन सी है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। जैसे कि मेरी विंडो 64 बिट की है, आपकी अगर 32 की होगी तो यहाँ पे 32 लिखा दिखाई देगा आपको। आपने यहाँ से देख के आपके driver हैं वो डाउनलोड कर लेने हैं दोस्तों। अभी मेरी विंडो है 7 है, 64 बिट की है, तो इस तरह से सिलेक्ट कर लेने हैं दोस्तों। दोस्तों ड्राइवर्स के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है driver पे, और उसके बाद आपने यहाँ से डाउनलोड कर लेने हैं दोस्तों। इनको डाउनलोड करने के बाद आपने इंस्टॉल कर लेना है दोस्तों। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखे हैं दोस्तों, जैसे कि ये है, ये इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लेगा दोस्तों। उसके बाद बोलेगा कि आप अपने प्रिंटर को ऑन करो केबल लगा के। अभी मैंने इस सिस्टम के साथ अपना प्रिंटर है वो कनेक्ट नहीं कर रखा, तो आपने अपना प्रिंटर है कनेक्ट कर लेना है दोस्तों। और उसके बाद आपने सेटअप पे क्लिक कर देना, ये इंस्टॉल हो जाएगा दोस्तों। और उसके बाद सेटिंग बता देता हूँ आपको क्या करना आपने। अगर आपका फोटो स्टूडियो है उसके लिए बेस्ट सेटिंग बता देता हूँ आपको दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आपने ए फोर सिलेक्ट ही रखना है। उसके बाद अगर आपने फोटो निकालने हैं तो आपने एप्सन प्रीमियम ग्लोक्सी पेपर पे ही रखना है दोस्तों, ये पेपर टाइप है जो। और उसके बाद आप स्टैंडर्ड पे भी निकाल सकते हो, हाई पे भी निकाल सकते हो, मोर हाई पे भी निकाल सकते हो दोस्तों। जितनी क्वालिटी को आप प्लस करोगे उतना ही आपका फोटो अच्छा आएगा दोस्तों। उसके बाद आपने मोर ऑप्शन पे जाना है दोस्तों। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आपके फोटो की क्वालिटी बहुत अच्छी आए तो ये जो हाई स्पीड है यहाँ पे अनटिक कर देना है। अगर आप थोड़ा स्पीड से निकालना चाहते हो, क्वालिटी थोड़ी लो रखना चाहते हो, तो आप हाई स्पीड पे टिक कर सकते हो और उसके बाद ओके कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों कमेंट्स में मुझे बताएं आज की वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप इस चैनल पे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का thanks.